Very good evening to all of you students. Ahina welcome you all in agriculture Adda247। तो गाइस कैसे हैं आप लोग? आप लोगों की प्रिपरेशन कैसी चल रही है एग्जामिनेशंस की? जैसा कि आप लोगों को पता है कि रात के 9 बजे मैं आप लोगों की क्लास लेती हूँ crop physiology की। और जैसा कि मैंने कल की क्लास में आप लोगों को बोला था, जब मैं आपको इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन पढ़ा रही थी, तो मैंने कहा था कि मैं आप लोगों के लिए नेक्स्ट क्लास में लेके आऊँगी glycolysis का सेशन। मैंने आपको प्रॉमिस किया था, तो मैं आज की क्लास में आप लोगों के लिए glycolysis का सेशन लेके आई हूँ। आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे glycolysis. Glycolysis क्या होती है, किस तरीके से होती है, ये चीज़ अभी तक तो मैंने आप लोगों को शॉर्ट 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 में बताया था काफ़ी कुछ glycolysis के बारे में, लेकिन पूरी प्रोसेस हम लोगों ने नहीं पढ़ी थी। तो आज की क्लास में हम लोग वही पूरी प्रोसेस पढ़ने वाले हैं जिससे आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं। Glycolysis से बेटा आपके बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में आते हैं, तो वो जितने भी क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आते हैं इस क्लास के बाद डेफिनेटली आप लोग सारे क्वेश्चंस इजीली आंसर कर पाओगे जब आप इस क्लास को देख लोगे glycolysis की। ओके, तो चलो हम लोग अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं विदाउट डिले। ओके, तो एक मिनट हम लोग क्लास स्टार्ट कर लेते हैं गाइज अपनी, ठीक है। एक मिनट, ये क्या हो रहा है? हम्म, पहले हम लोग थॉट ऑफ द डे देख लेते हैं। थॉट ऑफ द डे आपको क्या कह रहा है, आज कुछ ऐसा करिए कि आ, कल आप खुद को उस काम के लिए धन्यवाद दे सकें। बेटा आप अपने आप को thank you कब बोलोगे? कल के लिए आप thank you इसलिए बोलोगे अपने आप को जब आज आ, आप अपना आज स्टार्ट करोगे, आप अपने आज में कुछ बेस्ट करोगे, तभी आप अपने कल को बोलोगे कि हाँ thanks to me कि मैंने आज बहुत अच्छा, मैंने कल बहुत अच्छा काम किया था जिसकी वजह से मैं आज रिलैक्स हूँ। अगर आप आज मेहनत कर लोगे, आज आप अपनी पूरी जी जान लगा लोगे, तो कल आपके डेफिनेटली जो एग्जाम्स हैं वो डेफिनेटली क्लियर हो पाएँगे और आप अपने कल में अपने आप को thank you definitely बोलेंगे, बिलीव मी। ओके, तो अपने आज में कुछ ऐसा करिए कि आने वाले कल में आप खुद को धन्यवाद कर सके। समझ आ गया गाइस? तो चलो हम, हम लोग अपनी glycolysis की क्लास स्टार्ट करते हैं। ओके, तो सबसे पहले what is glycolysis, glycolysis की प्रोसेस क्या होती है मैं ऑलरेडी आप लोगों को एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। गाइस ये प्रोसेस होती है आपकी साइटोप्लाज्मा में। ओके, ये प्रोसेस आपकी कहाँ होती है? साइटोप्लाज्मा में होती है, राइट। Glycolysis की प्रोसेस हमारी साइटोप्लाज्मा में होती है। ओके, कोई भी प्रोसेस हो, चाहे वो एरोबिक हो चाहे वो एनएरोबिक हो। ओके, glycolysis की प्रोसेस चाहे आपकी एरोबिक हो चाहे आपकी एनएरोबिक हो, कोई भी प्रोसेस हो गाइस, ये आपकी किस में होती है? ये प्रोसेस आपकी होती है साइटोप्लाज्मा में। ओके, ये चीज याद रखनी है। पहला क्वेश्चन यहाँ से बनता है। ओके, Glycolysis की प्रोसेस आपकी साइटोप्लाज्मा में होती है। Glycolysis की प्रोसेस में क्या होता है, जैसे कि मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन, ग्लूकोज की लाइसिस होती है, और लाइसिस का मतलब क्या होता है, ब्रेकडाउन। और ये बताओ कि ग्लूकोज का ब्रेकडाउन क्यों होता है, क्या जरूरत है ग्लूकोज के ब्रेकडाउन की? तो गाइस ग्लूकोज के ब्रेकडाउन की जरूरत होती है बेटा एटीपी के बनाने के लिए, ठीक है। ग्लूकोज ग्लूकोज के ब्रेकडाउन की जरूरत क्यों होती है, एनर्जी के लिए। अब मुझे एक बात बताओ, हम खाना खाते हैं, ठीक है, हमने खाना खाया, हमारी बॉडी में ग्लूकोज बना और ग्लूकोज स्टोर हो गया। अब भैया अगर हमें सांस लेनी है, हमें ब्रीथिंग करनी है, हमें रनिंग करनी है, हमें पढ़ाई करनी है, कुछ भी करना है, हर चीज़ में एनर्जी लगती है। अगर आप स्टडी कर रहे हो दस घंटे बिना खाए बैठ सकते हो? बताओ, नहीं बैठ सकते। क्यों? क्योंकि ब्रेन को भी तो वर्क करने के लिए एनर्जी चाहिए ना। बिना खाए बैठ जाओ, मन ही नहीं लगेगा पढ़ने में, दिमाग लगेगा ही नहीं पढ़ने में। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि भाई ब्रेन अगर वर्क करेगा, ब्रेन तो फंक्शनिंग है ना। चलो ठीक है, हम बस बैठ के रीड कर रहे हैं, बस बैठ के पढ़ रहे हैं। बैठ के अगर आप पढ़ रहे हो तो क्या आपका कोई भी कोई भी जो पार्ट है वो फंक्शन नहीं कर रहा? करता है। इस गलत फहमी में मत रहना कि अगर हम ब्रेन, अगर हम नॉर्मली पढ़ रहे हैं हमारा कोई भी बॉडी पार्ट वर्क नहीं करता। करता है गाइस। और कौन सा पार्ट करता है? ब्रेन वर्क करता है। तो ब्रेन को भी वर्क करने के लिए, लर्न करने के लिए क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए। और वो एनर्जी हमें कैसे मिलती है? जब आपका माइटोकॉन्ड्रिया जो है, पावर हाउस जो है, उसमें एनर्जी बनते हैं, उसमें एनर्जी बनते हैं। और उसमें एनर्जी कैसे बनती है? उसमें एटीपी का फॉर्मेशन होता है, adenosine triphosphate. I told you in earlier classes, remember, adenosine triphosphate. Adenosine triphosphate जो होता है आपका, ये क्या होता है? एनर्जी करेंसी होता है गाइस। ये आपका क्या होता है? एनर्जी करेंसी होता है, जिसको आप यूज करते हो किसके, जब भी आप कोई काम करते हो, जो भी एनर्जी आपको चाहिए वो आपको कौन प्रोवाइड करता है? ATP. So that glycolysis is the important process. Glycolysis जो ब्रेकडाउन ऑफ ग्लूकोज है, जहां पर आपका लाइसिस होता है ग्लूकोज का, ये प्रोसेस आपकी इसीलिए जरूरी होती है, राइट। तो देखो, it is a process in which glucose is breakdown to produce energy. तो एनर्जी को प्रोड्यूस करने के लिए ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होना बहुत जरूरी। देखो ग्लूकोज जो है वो स्टोरेज फॉर्म में रहता है, राइट। ग्लूकोज जो है वो स्टोरेज, मतलब जब ग्लूकोज आपकी बॉडी में है तो एनर्जी जो है स्टोर्ड फॉर्म में है। अब उस एनर्जी को अगर यूटिलाइज करना, उस ग्लूकोज को अगर यूटिलाइज करना है तो तब उसे एटीपी के फॉर्म में कन्वर्ट करा जाता है। और जब वो एटीपी के फॉर्म में आपका कन्वर्ट हो जाता है तो अब वो क्या करता है? एनर्जी प्रोवाइड करता है। अदरवाइज जब तक ज़रूरत नहीं है तो वो आपका ग्लूकोज के फॉर्म में ही रहेगा, नो डाउट। तब तक आप उसको ग्लूकोज के फॉर्म में ही रहने दोगे। जैसे कि जैसे कि जैसे कि क्या, देखो जब पुराना सीड होता है ना, फार्मर क्या करता है, पुराने वाले सीड को ना, जैसे उसने कोई भी फसल ग्रो करी, ठीक है, कोई भी क्रॉप उसने लगाई, अब लगाने के बाद कुछ तो उसने सेल कर दिया, कुछ वो सीड्स को अलग रख लेता है। ट्रेडिशनल फार्मिंग की अगर हम बात करते हैं, कुछ सीड वो अलग रख लेता है। क्यों रखता है कुछ सीड अलग? भाई अगला सीजन आएगा तो मैं अगले सीजन में लगाऊंगा, जब तक अगला सीजन नहीं आया वो रखा हुआ है, लेकिन जैसे ही अगला सीजन आएगा वो उसको यूज करना शुरू कर देगा। तो वैसे ही है, ग्लूकोज जो है वो रखा हुआ है, रखा हुआ है कि यार मैं जब मुझे जरूरत पड़ेगी तब मैं उस एनर्जी को यूज करूँगा, ठीक है। और जब जरूरत आएगी उसको, जब उस फसल को लगाने की जरूरत आएगी, जब वहाँ पर एनर्जी यूज करने की जरूरत पड़ेगी, तब उसे एटीपी के फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे और वहाँ उसे खर्च करा जाएगा। बात समझ में आ गई Glycolysis की process? Okay. To produce two molecule of pyruvate, ATP, NADH and water. तो यहाँ पर क्या होता है, it produce, ये क्या क्या प्रोड्यूस करती है, टू मॉलिक्यूल्स ऑफ पायरुवेट, दो मॉलिक्यूल्स बनाता है पायरुवेट के, एटीपी यहाँ पर बनता है आपका, एनएडीएच बनता है एंड वाटर बनता है। क्या क्या बनता है बेटा, यहाँ पर आपका बनता है टू मॉलिक्यूल पायरुवेट के बनते हैं, आपका एटीपी बनता है, एनएडीएच बनता है एंड वाटर का फॉर्मेशन होता है। बात समझ में आ गई? चलो, it process takes place in cytoplasm of cell and does not require oxygen. तो इस प्रोसेस में आपकी ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है और ये आपकी कहाँ पर होती है, साइटोप्लाज्मा। बेटा यहाँ से क्वेश्चन बनता है, एक तो कितने एटीपी बनते हैं ये क्वेश्चन आता है, फाइनल प्रोडक्ट क्या होता है ये क्वेश्चन आता है कि भाई Glycolysis का फाइनल प्रोडक्ट क्या होता है, ये क्वेश्चन डेफिनेटली पूछता है। देखो स्टार मार्क कर लो, ये क्वेश्चन जो मैं बोल रही हूँ ये पूछता ही पूछता है एग्जामिनेशन। भाई मेरा स्टार बहुत गंदा बना है, एक मिनट रुको, पहले मैं इसको रब कर लेती हूँ थोड़ा सा, नहीं तो तुम लोग बोलोगे मैम ने बहुत गंदा कर दिया ना, कुछ समझ में आ नहीं रहा है, दिख नहीं रहा है ये हमें, है ना। एक मिनट अभी रुको, मैं अब तुम लोग की प्रॉब्लम अभी सॉल्व कर देती हूँ, एक सेकेंड रुको, थोड़ा सा हम इसको रब कर लेते हैं ताकि हमें अच्छे से दिखाई दे, है ना। चलो अभी हमने रब कर दिया, अब मैं आप लोग को ड्रॉ करके बता दी। हाँ देखो, ये जो है बेटा पायरुवेट जो है ये क्या होता है, फाइनल प्रोडक्ट होता है, ठीक है। पायरुवेट जो होता है ये आपका फाइनल प्रोडक्ट होता है। ये क्वेश्चन डेफिनेटली पूछता है, 110% पूछता है। अभी मेरा स्टार अच्छा बन गया है ना, ये देखो। तो ये क्वेश्चन पूछता है, एटीपी कितने बने हैं ये पूछता है, ठीक है, स्टार मार्क करके रख लो इसको भी, ये क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। दूसरा कहाँ पर होता है ये क्वेश्चन पूछता है, साइटोप्लाज्मा में होता है। तो एग्जाम में जो आपसे तीन क्वेश्चन तो रखे रखा है, कौन से, फाइनल प्रोडक्ट क्या बनता है, कितने एटीपी बनते हैं कि और कहाँ ये प्रोसेस होता है, तो साइटोप्लाज्मा में होता है, ठीक है। तो it occurs in both aerobic and anaerobic organism. जो Glycolysis की प्रोसेस होती है बेटा ये आपकी एरोबिक्स में भी होती है और एनारोबिक्स में भी होती है। एरोबिक एनारोबिक हम कैसे कंसीडर करते हैं, एयर के, एयर के फॉर्म में, ठीक है। ये एरोबिक एनारोबिक हम कंसीडर करते हैं एयर के लिए। और एयर कौन सी होती है यहाँ पर, ऑक्सीजन। कौन सी एयर की बात हम करते हैं बेटा, यहाँ पर हम बात करते हैं ऑक्सीजन की। बात समझ में आ गई? ऑक्सीजन की हम यहाँ पर बात करें, ऑक्सीजन के टर्म में हम क्या बोलते हैं इसको, एरोबिक बोलते हैं अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट है, एनारोबिक बोलते हैं if there is a absence of oxygen. बात समझ में आ गई, ये चीज क्लियर हो गई इतनी? ओके चलो।
तो आपकी एरोबिक प्रोसेस हो चाहे एनारोबिक प्रोसेस हो, glycolysis आपकी साइटोप्लाज्मा में ही होती है। ओके, अब देखो glycolysis is the primary step of cellular respiration. तो बेटा ये सेलुलर रेस्पिरेशन का आपका प्राइमरी स्टेप होता है। जब हम ब्रीथिंग करते हैं, रेस्पिरेशन जब बॉडी में होता है, जब बॉडी रेस्पायर करती है तो उसका फर्स्ट स्टेप होता है आपका glycolysis, क्योंकि रेस्पिरेशन आल्सो वांट एनर्जी। बात समझ में आई? क्योंकि रेस्पिरेशन एक नॉर्मल प्रोसेस है जो हर एक ऑर्गेनिज्म करता है, और रेस्पिरेशन में किसकी जरूरत होती है बेटा? तो रेस्पिरेशन में जरूरत होती है एनर्जी की। बात समझ में आ रही है? रेस्पिरेशन में जरूरत होती है एनर्जी की, और ये एनर्जी कैसे मिलती है? ये एनर्जी आपके glycolysis से मिलती है। Okay, glycolysis is followed by Krebs cycle during aerobic respiration. तो glycolysis के बाद हमारी क्या होती है? क्रेब साइकिल होती है। जैसे ही आपकी glycolysis कंप्लीट होती है बेटा, जैसे ही आपकी glycolysis कंप्लीट होती है उसके बाद यहाँ से जो आपका जो फाइनल प्रोडक्ट होता है वो एंटर करता है क्रेब साइकिल में, और क्रेब साइकिल के बाद वो प्रोडक्ट जाता है आपका इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में। बात समझ में आ गई? बात समझ में आ गई? इतनी चीज क्लियर हो गई? तो सबसे पहले जो आपकी प्रोसेस होती है बेटा वो होती है आपकी glycolysis. ठीक है, glycolysis में आपका जो भी फाइनल प्रोडक्ट बनता है वो एंटर करता है क्रेब साइकिल में। क्रेब साइकिल में जो आपका फाइनल प्रोडक्ट बनता है वो एंटर करता है कहाँ? इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में। तो ये दोनों प्रोसेस तो आप लोगों को क्लियर है, क्योंकि ये दोनों process I already told you guys, है ना। मैंने ये आपको लास्ट क्लास में भी ये दोनों प्रोसेस करवा चुकी हूँ, तो ये दोनों प्रोसेस आप लोगों को I guess पता होंगे, ठीक है, कि क्या क्या प्रोसेस यहाँ पर आपका होता है, राइट। चलो दूसरी चीज ये क्या कह रहा है, in the absence of oxygen the cells make small amount of ATP as glycolysis is followed by fermentation. तो ये क्या करता है, इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन जो सेल है वो बहुत कम एटीपी बनाता है। ओके, जब आपका ऑक्सीजन जो है वो एब्सेंट होता है तो ऑक्सीजन की एब्सेंस में क्या होता है, फर्मेंटेशन की प्रोसेस करता है। जैसे यीस्ट है तो यीस्ट क्या करता है, फर्मेंटेशन करता है, ठीक है। तो ये क्या करेगा आपका एनारोबिक रेस्पिरेशन करेगा। फर्मेंटेशन में क्या करता है बेटा, एनारोबिक फर्मेंटेशन करता है। एनारोबिक प्रोसेस में ये क्या करता है, फर्मेंटेशन करता है। तो यहाँ पर आपके जो एटीपी बनते हैं वो बहुत ही कम बनते हैं। ओके, स्मॉल अमाउंट में आपके एटीपी बनते हैं as compare to aerobic respiration. तो एरोबिक रेस्पिरेशन में आपके एटीपी ज्यादा बनते हैं as compare to anaerobic respiration, ठीक है। अब देखो, this metabolic pathway was discovered by three German biochemist. जो तीन जर्मन आपके बायोकेमिस्ट थे उन्होंने इस प्रोसेस को डिस्कवर किया था। ओके, तीन जर्मन जो आपके बायोकेमिस्ट थे उन्होंने इस प्रोसेस को क्या किया था, उन्होंने इस प्रोसेस को डिस्कवर किया था। एक थे आपके गॉस्टॉय एम्बेडन, एक थे आपके ऑटो मेयरहॉफ और एक थे आपके जैकब कैरोल पार्नास। कौन थे? जैकब कैरोल पार्नास। तो बेटा इनको, इन्होंने क्या किया था, in early nineteen century it also known as EMP pathway. तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, एम्बडन मेयरहॉफ पाथवे भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? आप लोगों ने सुना होगा कि glycolysis प्रोसेस को बहुत जगह ईएमपी पाथवे भी बोला जाता है। क्या बोलता है, क्या बोला जाता है इसको? ईएमपी पाथवे। ईएमपी पाथवे क्यों बोलते हैं? एम्बडन मेयरहॉफ परनास पाथवे। क्या बोला जाता है? एम्बडन मेयरहॉफ परनास पाथवे इसीलिए बोला जाता है क्योंकि इसे थ्री बायोकेमिस्ट ने दिया था, एम्बडन ने दिया था, ऑटो मेयरहॉफ हो गया और जैकब करोल परनास हो गया। ठीक है, तो Gustav Embden, Otto Meyerhof and Jacob परना, जैकब करोल परनास ने इसको दिया था। ये चीज समझ में आ गई। तो glycolysis को आपका एम्बडन मेयरहॉफ परनास पाथवे भी बोला जाता है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन में वो कई बार ये भी पूछ सकता है कि ईएमपी पाथवे कहाँ होता है। ईएमपी पाथवे आपका कहाँ होता है? साइटोप्लाज्मा में होता है। बात समझ में आ गई, क्योंकि ये प्रोसेस क्या है आपका, glycolysis का प्रोसेस ही तो एम्बडन मेयरहॉफ पर, ये परनास पाथवे है। बात समझ में आई? ठीक है, चलो अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं glycolysis पाथवे। अब हम आ जाते हैं अपने मेन पाथवे पे, जो क्या है आपका glycolysis का पाथवे है। ओके गाइस, अब देखो glycolysis pathway occurs in following stages. तो कुछ स्टेजेस होती हैं बेटा जिसमें आपका glycolysis का पाथवे होता है। बात समझ में आ गई। अब देखो स्टेज फर्स्ट की अगर हम बात करते हैं बेटा, स्टेज फर्स्ट की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर स्टेज फर्स्ट में क्या होगा, तो a phosphate group is added to glucose in the cell cytoplasm by the action of enzyme hexokinase. बात समझ में आ रही है? यहाँ पर क्या होगा, सबसे पहले आपका एक एंजाइम यूज होगा। मुझे क्या पेन यूज चेंज करना चाहिए? हाँ, I think मुझे पेन चेंज करना चाहिए क्योंकि ये एक मिनट, हम्म, यार ये हो क्यों नहीं रहा है। हम्म, ये वाला चल जाएगा, ये, ये वाला। अब देखो, चलो इसी से काम चलाना पड़ेगा मतलब। अब देखो बेटा बात समझना मेरी, यहाँ पर ये क्या कहना चाह रहा है, देखो यहाँ पर क्या होगा आपका सबसे पहले, एक मिनट, ये शायद दूसरे, दूसरी स्लाइड लग गई है, एक मिनट एक मिनट, हाँ अब हम जरा इसको चेंज कर लें, एक मिनट, हम्म, हाँ अब ठीक है, तो अब दिखाई दे रहा है, हाँ अब दिख रहा है। तो देखो बेटा यहाँ पर क्या होता है जनरली आपका जो स्टेज वन है, ठीक है, जो आपका स्टेज वन है, स्टेज वन में सबसे पहले क्या होगा, जो ग्लूकोज मॉलिक्यूल है आपका, ठीक है, ग्लूकोज मॉलिक्यूल में आपका क्या होगा, यहाँ पर फॉस्फेट ग्रुप अटैच होगा, ठीक है। हम क्या कर रहे हैं, Glycolysis कर रहे हैं, तो Glycolysis में हमारे पास सबसे पहले क्या होगा, ग्लूकोज मॉलिक्यूल होगा, ठीक है। जिन बच्चों ने बायोकेमिस्ट्री की क्लास देखी है उन्हें ग्लूकोज का स्ट्रक्चर भी पता होगा, ग्लूकोज का स्ट्रक्चर मैंने कैसे बताया था, ओके। तो सी सिक्स, एक minute, C six H twelve O six, ठीक है, C six H twelve O six, ये आपका ग्लूकोज का क्या होता है, फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, हेक्सोज शुगर भी बोलते हैं, ये आपका हेक्सोज शुगर भी होता है और एल्डोज शुगर भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है बेटा, एल्डोज शुगर है, ठीक है, हमारे पास क्या है, एल्डोज शुगर है। अब एल्डोज शुगर में यहाँ पर क्या आएगा, हेक्सोकाइनेज एंजाइम आएगा। कौन सा एंजाइम आएगा बेटा, हेक्सोकाइनेज एंजाइम आएगा। और ये हेक्सोकाइनेज एंजाइम क्या करता है, साइटोप्लाज्मा से फॉस्फेट ग्रुप लेगा। कौन सा ग्रुप लेगा, फॉस्फेट ग्रुप लेगा और इसको अटैच कर देगा जो आपका ग्लूकोज है, ठीक है, जो आपका ग्लूकोज होता है, ठीक है, ग्लूकोज की सिक्स पोजीशन पे, ठीक है, one two three four five, एक minute, two three four five six, six position पे क्या करेगा, फॉस्फेट ग्रुप को अटैच कर देगा। सिक्स पोजीशन पे क्या करेगा, फॉस्फेट ग्रुप को अटैच कर देगा। नॉर्मल ग्लूकोज था, ग्लूकोज की सिक्स पोजीशन पे इसने फॉस्फेट ग्रुप को अटैच कर दिया, किसने, हेक्सोकाइनेज ने। तो यहाँ से ग्लूकोज का नाम क्या पड़ जाएगा, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। क्या नाम पड़ेगा बेटा, glucose six phosphate. First step समझ में आ गया। ग्लूकोज है हमारे पास, हमने ग्लूकोज का ब्रेकडाउन करेंगे, तो जब हम ग्लूकोज का ब्रेकडाउन करेंगे बच्चा, तो यहाँ पर क्या होगा, ग्लूकोज जो है वो आपका हेक्सोकाइनेज की एक्टिविटी होगी। ये क्या करेगा, ये added glucose in the cell cytoplasm by the action of enzyme hexokinase. तो ये क्या करेगा, साइटोप्लाज्मा में ग्लूकोज में, साइटोप्लाज्मा में जो आपका ग्लूकोज पड़ा हुआ है उस ग्लूकोज में क्या करेगा, फॉस्फेट ग्रुप को उठा करके अटैच कर देगा और उसकी सिक्स पोजीशन पे अटैच करेगा, ठीक है। और जब सिक्स पोजीशन पे आपका ग्लूकोज के में फॉस्फेट ग्रुप अटैच होगा तो वो बन जाएगा ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। और यहाँ पर एंजाइम कौन सा यूज हो रहा है आपका, हेक्सोकाइनेज एंजाइम जो है वो यूज हो रहा है, राइट। दूसरी चीज ये क्या कह रहा है, in this the phosphate group is transferred from ATP to glucose forming glucose six phosphate. अब ये बात यहाँ पर ध्यान रखना, मैंने आपको क्या चीज बताई थी मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि जब भी हम बिजनेस स्टार्ट करते हैं ना, तो हमें देखो हमने Glycolysis की प्रोसेस क्यों करी, ताकि हमें एटीपी मिले, एनर्जी मिले। एनर्जी लेने के लिए एनर्जी कहाँ से मिलती है, एटीपी से मिलती है। तो सबसे पहले बॉडी जो है आपकी वो एनर्जी देगी। बात समझ में आई? मैंने बोली थी बेटा ये बात कि अगर आपको बिजनेस स्टार्ट करना है बच्चा, अगर आपको बिजनेस स्टार्ट करना है तो आप क्या करोगे, पहले आप सबसे पहले खुद पैसा लगाओगे, ना कि आपको पैसा पहले मिलेगा। सबसे पहले आपको आके कोई कोई कुछ नहीं देगा ना, पहले वो क्या करेगा, भाई तुम मुझे दो तभी तो मैं तुम्हें बेनिफिट दूंगा। बात समझ में आ गई इतनी? तो देखो बेटा यहाँ पर क्या होगा आपका कि एटीपी जो है, ठीक है, एटीपी जो आपका है, ये एटीपी आपका क्या होगा बेटा, ये एटीपी आपका सबसे पहले यहाँ पर लगेगा। और जो फॉस्फेट ग्रुप यहाँ पर आया है, हेक्सोकाइनेज ने जो फॉस्फेट ग्रुप इसमें अटैच किया है, ये कहाँ से आया, एटीपी से। तो यहाँ पर एटीपी से क्या बन जाएगा, मेरी बात समझना एक मिनट, चलो यहाँ पे बताती हूँ मैं, यहाँ पर आप लोग को बहुत अच्छे से ये चीज़ दिख जाएगी, क्योंकि यहाँ पर एक तो ये इस पर दिख नहीं रहा ना अच्छे से, है ना। ये तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा जो मैंने बताया यहाँ पर, ठीक है, ये चीज़ तो आप लोगों को क्लियर हो गई होगी जो मैंने समझाई यहाँ पर, ठीक है। तो इसको भी देख लो एक बार, ध्यान से समझ लो, एक बार समझ लोगे ना अच्छे से तो फिर इसको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी जिंदगी भर। बात समझ में आई? ठीक है, देखो ग्लूकोज था, ठीक है, ग्लूकोज पड़ा था साइटोप्लाज्मा में, हेक्सोकाइनेज आया, उसको तो ये अच्छा नहीं लगा। हेक्सोकाइनेज ने बोला भाई मुझे तुम अच्छे नहीं लग रहे हो, ऐसे तुम्हें ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनाना चाहिए, मुझे तुम्हारी सिक्स पोजीशन पे मुझे क्या करना है, फॉस्फेट को अटैच करना है भाई, ठीक है। तो अब हेक्सोकाइनेज ने क्या किया, यहाँ पर एटीपी से उसने क्या किया, एटीपी था एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, क्या था, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो ट्राई का मतलब क्या होता है, तीन, ठीक है, ट्राई का ट्राई का मतलब क्या होता है, तीन, मतलब यहाँ पर थ्री फॉस्फेट ग्रुप है। कितने फॉस्फेट ग्रुप है बेटा, तीन फॉस्फेट ग्रुप है। तो एक फॉस्फेट ग्रुप उठा के इसने ग्लूकोज को दे दिया, तो क्या बन गया यहाँ से, एटीपी से एडीपी रिलीज हो गया, एटीपी से क्या हो गया, एडीपी रिलीज हो गया। क्यों एडीपी रिलीज हुआ, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट बन गया। बात समझ में आई, ट्राइफॉस्फेट से डाइफॉस्फेट बन गया। डाई मींस क्या होता है, टू, और ट्राई मींस क्या होता है, थ्री। तो एक एक फॉस्फेट ग्रुप उसने किसको दे दिया, एक फॉस्फेट ग्रुप उसने दे दिया ग्लूकोज को। तो जब उसने ग्लूकोज को फॉस्फेट ग्रुप दे दिया बेटा, तो यहाँ पर हमारा एडीपी बन के ये रिलीज हो जाएगा। बात समझ में आई, बात समझ में आई। अब अब रट गया ये चीज कि ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट कैसे बना, ये चीज क्लियर हो गई है ना। अब देखो, अब मेरी बात समझना, ये तो हमारा फर्स्ट स्टेप हो गया, ठीक है, ये तो हमारा हो गया फर्स्ट स्टेप। फर्स्ट स्टेप में क्या हो गया, आपका ग्लूकोज जो है वो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में चेंज हो गया, ठीक है। चलो अब देखो, अब आगे क्या होगा, आगे की प्रोसेस भी हम देख लेते हैं एक बारी। चलो अब देखो स्टेप टू में क्या होगा बेटा, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट हमारे पास प्रोडक्ट बन गया, हेक्सोकाइनेज की एक्टिविटी हुई। अब क्या होगा, आइसोमराइजेशन होगा, आइसोमराइजेशन होगा। और आइसोमराइजेशन में क्या होगा, ग्लूकोज क्या था, एल्डोज शुगर था, ग्लूकोज क्या था बेटा, एल्डोज शुगर था। अब ये एल्डोज शुगर आपका चेंज होगा कीटोज शुगर में। बात समझ में आई? अब ये एल्डोज शुगर आपका कीटोज शुगर में चेंज होगा। इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि बार बार की बायोकेमिस्ट्री की क्लास देखो, बायोकेमिस्ट्री की क्लास देखो दिन वाली, तब समझ में आएगा कि ग्लूकोज को एल्डोज शुगर क्यों बोलते हैं और फ्रक्टोज को कीटो शुगर क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसमें कीटो ग्रुप होता है, इसमें एल्डिहाइड ग्रुप होता है। कहाँ पर होता है ये आप क्लास जरूर देख लेना, ठीक है। अब देखो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट हमारे पास बन गया था बच्चा, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट हमारे पास बन गया था। अब यहाँ पर क्या होगा बेटा, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ग्लूकोज क्या है, एल्डोज शुगर है। ये एल्डोज शुगर कहाँ कन्वर्ट हो गया, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में, कीटोज शुगर में, ठीक है। अब देखो यहाँ पर कौन सा एंजाइम हुआ है, बाय द एंजाइम फॉस्फोग्लूकोम्यूटेज, फॉस्फोग्लूकोम्यूटेज। तो पीपीजी, पीपीजी यहाँ पर एंजाइम क्या यूज हुआ, पीपीजी। शॉर्ट में अब इस एंजाइम को पीपीजी बोलते हैं। मैं शॉर्ट में बोल रही हूँ, आपको शॉर्ट में नहीं बोलना है, ठीक है। आपको पूरा याद करना है, फॉस्फोग्लूकोम्यूटेज, ठीक है। ये म्यूटेज एंजाइम यहाँ पर यूज होगा, फॉस्फोग्लूकोम्यूटेज। तो ये पीपीजी आकर के क्या करेगा, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। सेकंड स्टेप समझ में आ गया। पहले स्टेप में एनर्जी लग, पहले स्टेप में एटीपी लगा, एटीपी एडीपी बन के रिलीज हुआ, बात समझ में आई, फॉस्फेट ग्रुप अटैच हो गया। यहाँ पर हमारा कुछ नहीं हुआ, यहाँ पे बस इसने क्या किया, ये एल्डो शुगर, एल्डो शुगर को कीटो शुगर में चेंज कर दिया, बात समझ में आ गई। अब देखो स्टेज थ्री में क्या होगा, the other ATP molecule transfer a phosphate group to fructose six phosphate and convert it to fructose one six phosphate by the action of enzyme phosphofructokinase. अब कुछ बात समझ में आई, कुछ बात समझ में आई नहीं आई, अब हम समझेंगे। अब मैं समझाती हूँ, कोई बात नहीं, कोई टेंशन नहीं है। अब मैं समझाऊंगी इस चीज को कि किस तरीके से हुआ है, उस चीज को हम बहुत अच्छे से बहुत प्यार से समझेंगे, ठीक है बच्चा। चलो अब, अब देखो यहाँ पर क्या होगा बेटा, अब ये इस तरीके से, अब हमारे पास क्या बना था, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट तो बन गया था। फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट कैसे बना था, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट हमारा फॉस्फो, फॉस्फोग्लूकोम्यूटेज से बना था, ठीक है। अब यहाँ से क्या होगा, यहाँ से बनेगा फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट से फ्रक्टोज, एक मिनट ये स्पेलिंग गलत हो गई क्या, ओहो देखो अब ये बनेगा बच्चा यहाँ से फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट, या इसको डाईफॉस्फेट भी बोलते हैं, ठीक है, वन सिक्स बिस फॉस्फेट। बात समझ में आई क्या बोलते हैं, वन सिक्स बिस फॉस्फेट। अब देखो यहाँ पर से ही मैं आपकी चीज क्लियर करती हूँ, क्या बोला इसने, वन सिक्स बिस फॉस्फेट, मतलब बिस मीन्स क्या होता है, दो जगह है। अब यहाँ पर बेटा फॉस्फेट ग्रुप जो है वो फर्स्ट पोजीशन पे भी है और सिक्स पोजीशन पे। अभी तक हम क्या बोल रहे थे, सिक्स फॉस्फेट मतलब सिक्स पोजीशन पे था। फ्रक्टोज क्या है, फाइव, फाइव कार्बन शुगर है, फ्रक्टोज क्या है, फाइव कार्बन शुगर है, ठीक है। और ग्लूकोज क्या है, सिक्स कार्बन शुगर है, ठीक है। अरे भाई इसके लिए तुम बायोकेमिस्ट्री की क्लास देख लेना, ठीक है, पहले हम इसको देख लेते हैं।
अब देखो यहाँ पर फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट है, सिक्स पोजीशन पे क्या है आपका फॉ-, फॉस्फेट ग्रुप है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन सिक्स बिस फॉस्फेट बोल रहा है, तो मतलब क्या मतलब हुआ कि फ्रक्टोज की पहली पोजीशन पे भी फॉस्फेट हो गया और सिक्स पोजीशन पे भी फॉस्फेट हो गया। अब भाई ये दो पोजीशन पे फॉस्फेट ग्रुप क्या कर रहा है, कहाँ से आया है? चलो फ-, अ, फ्रक्टोज पे तो आ गया था ग्लूकोज से, ठीक है। अब इसमें फर्स्ट पोजीशन पे कहाँ से आया, तो यहाँ पर दोबारा से आपका क्या होगा बेटा, एटीपी आएगा। बात समझ में आया? यहाँ पर आपका अगेन क्या होगा, एटीपी आएगा, ठीक है, यहाँ पर एटीपी आएगा। अब यहाँ ये दो जगह है जहां पर एटीपी यूज होगा, बात समझ में आई। यहाँ पर अब एटीपी अगेन, यहाँ पर एटीपी यूज होगा। पहले वाली प्रोसेस में यूज हुआ था एटीपी, दूसरी वाली में नहीं हुआ, अब तीसरी वाली में एटीपी यूज हो रहा है अगेन, ठीक है। एटीपी आया ट्राइफॉस्फेट, यहाँ से एडीपी बन के जाएगा, क्योंकि भाई एक तो उसने डोनेट कर दिया ना, एक तो उसने दान खाते में दान कर दिया कि ठीक है भैया फॉस्फेट तू ले ले मुझसे एक और, ठीक है, और फर्स्ट पोजीशन पे लगा ले, ठीक है, अब ले ले और फर्स्ट पोजीशन पे फॉस्फेट ग्रुप लगा ले। अब वो बेचारा एडीपी बन के निकल गया, बात समझ में आई। एडीपी एटीपी बन के आया था और एडीपी बन के निकल गया, बात समझ में आई। तो यहाँ पर हमारे पास क्या बन गया, फ्रक्टोज वन सिक्स बाइफॉस्फेट। और एंजाइम यहाँ पर यूज होगा बेटा फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज। कौन सा एंजाइम यूज होगा यहाँ बीच में, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज। बात समझ में आई? क्या बनेगा, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज ग्रुप यहाँ पर, अ, ये सॉरी ये एंजाइम यहाँ पर यूज होगा, बात समझ में आई। तो पहले हेक्सोकाइनेज, दूसरे में हमारा क्या था फॉस्फोग्लूको, फॉस्फोग्लूकोम्यूटेज, और तीसरे में फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज, ठीक है। इसको आप नॉर्मल काइनेज भी बोल सकते हो, बात समझ में आई, इसको आप नॉर्मल काइनेज भी बोल सकते हो। तो तीनों स्टेप समझ में आ गए Glycolysis के कि तीनों स्टेप आपके किस किस तरीके से हुए हैं, ये तीनों चीजें आपको क्लियर हो गई हैं बच्चा, ये तीनों चीजें समझ में आ गई है ना बेटा, ठीक है, ये तीनों चीज हमें क्लियर हो गई है ना, चलो ठीक है, ये बात तो हमें आ गई है अब समझ में, ठीक है, कि अब भाई मैम हमें ये चीज़ तो क्लियर हो गई है, ठीक है। अब हमें जरा आगे भी पढ़ लेते हैं। अब स्टेज फोर में क्या होता है, स्टेज फोर में आपका एंजाइम यूज होता है एल्डोलेज। कौन सा एंजाइम यूज हो रहा है बेटा, काइनेज के बाद आपका यूज होता है एल्डोलेज। अब एल्डोलेज क्या करेगा, हमारा प्रोडक्ट क्या बना था बेटा, हमारा प्रोडक्ट बना था फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट, यही बना था, या डाइफॉस्फेट, ठीक है, यही बना था हमारा। ओके, दो, दो जगह यहाँ पे फॉस्फेट ग्रुप अटैच है। अब यहाँ से क्या बनेगा, यहाँ से बनेंगे हमारे दो प्रोडक्ट, यहाँ से क्या बनेंगे हमारे दो प्रोडक्ट, और एंजाइम यूज होगा यहाँ पर कौन सा, एल्डोलेज। कौन सा एंजाइम यूज होगा बेटा, एल्डोलेज एंजाइम यूज होगा, और ये बनाएगा यहाँ से ग्लिसर एल्डिहाइड, ग्लिसर एल्डिहाइड क्या बनाएगा? ग्लिसरएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट। क्या बनाएगा बच्चा? ग्लिसरएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बनाएगा और दूसरा बनाएगा डाईहाइड्रोक्सी एसिटोन। क्या बनाया इसने? डाईहाइड्रोक्सी एसिटोन बनाया और ग्लिसरएल्डिहाइड बनाया। बात समझ में आ गया? ओके। और ये दोनों क्या है? एक दूसरे के आइसोमर है। क्या है बेटा? आइसोमर है। ये दोनों एक दूसरे के आइसोमर है। बात समझ में आ गई इतनी? तो फ्रक्टोज वन सिक्स बाइफॉस्फेट जो है ये आपका एल्डोलेस की हेल्प से क्या हो गया? ग्लिसरएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट और डाईहाइड्रोक्सी एसिटोन में क्या हो गया है? कन्वर्ट हो गया है। ये तो हो गया भाई हमारा ये हो गया हमारा स्टेज फोर। अब यहाँ पर कोई एटीपी यूज नहीं हुआ, ओनली फर्स्ट और थर्ड रिएक्शन में एटीपी हमारा लगा था। बात समझ में आया? यहाँ पर भी कोई एटीपी आपका यूज नहीं हुआ। बात समझ में आ गई? तो यहाँ पर आपका क्या एंजाइम यूज हुआ है? एल्डोलेज यूज हुआ। अब भाई कीटो शुगर भी आपका कन्वर्ट हो गया किसमें? डाईहाइड्रोक्सी और एसीटोन में और आपका ग्लिसरएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में। ठीक है, ग्लिसरएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट का क्या मतलब बेटा? उसकी थर्ड पोजीशन पे क्या हो गया? फॉस्फेट ग्रुप अटैच हो गया है। ठीक है, अब भाई स्टे, स्टेप फाइव आ गया हमारे पास। ठीक है, अब स्टेप फाइव में क्या है भाई? तो स्टेप फाइव में ये कह रहा है बेटा कि triose phosphate isomerase convert dihydroxy acetone phosphate into glyceraldehyde three phosphate which is substrate in the successive step of the glycolysis. अब ये क्या करेगा? जो आपका ट्रायोज फॉस्फेट आइसोमरेज है, यहाँ पर आइसोमरेज एंजाइम यूज होगा। आइसोमरेज एंजाइम क्या करेगा? अब हमने दो स्टेप बना लिए थे, एक हमने क्या बनाया था ग्लिसरएल्डी, एक हमने ग्लिसरएल्डिहाइड बनाया था, सॉरी ग्लिसरएल्डिहाइड नहीं, एक हमने यहाँ पर से जो आपका डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन और ग्लिसरएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बनाया था, बनाया था, ओके, ग्लिसरएल्डिहाइड बनाया था ना। अब क्या होगा, ट्रायोज फॉस्फेट आइसोमरेज जो है बेटा वो आपके डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट को, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट को बेटा ये कन्वर्ट कर देगा ग्लिसरएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में। किसमें? डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन को, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन को क्या करेगा, कन्वर्ट कर देगा <clears throat> ग्लिसरएल्डिहाइड, <clears throat> ग्लिसरएल्डिहाइड, <clears throat> ग्लिसरएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में। किसमें कन्वर्ट करेगा? ग्लिसरएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में। ठीक है, किसने कन्वर्ट किया? आइसोमरेज ने। किसने कन्वर्ट किया बेटा? आइसोमरेज ने। यहाँ पर अगेन क्या आ गया आपका? Triose phosphate isomerase, triose phosphate isomerase आया, इसने कन्वर्ट कर दिया किसको? डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन को फॉस्फेट में, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट को किसमें कन्वर्ट कर दिया? ग्लिसरएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में। अगेन इसने क्या कर दिया? कन्वर्ट कर दिया, which is the substrate in the successive step of glycolysis. जो अब आपकी बाद की जो glycolysis की प्रोसेस है उसमें एक सबस्ट्रेट की तरह काम करेगा। अब दूसरी glycolysis की स्टेप क्या है भाई, जरा देख लेते हैं।
तो अब देखो सिक्स स्टेप में क्या होगा, यहाँ पर आपका ग्लिसरल्डिहाइड जो होगा, यहाँ पर एंजाइम आपका आएगा, the enzyme glyceraldehyde three phosphate dehydrogenase. अब यहाँ पर कौन सा एंजाइम यूज हो रहा है, डिहाइड्रोजिनेज। अब बेटा ये बात मेरी समझना, इससे पहले आइसोमरेज यूज हुआ था, अब आ गया आपका डिहाइड्रोजिनेज। डिहाइड्रोजिनेज क्या काम करता है बेटा, ये वाटर को रिमूव करता है। डिहाइड्रोजिनेज मतलब वाटर को क्या करेगा, रिमूव करेगा, रिमूवल ऑफ वाटर। बात समझ में आया, रिमूवल ऑफ वाटर। तो ये क्या करेगा, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट, क्योंकि अभी सबस्ट्रेट क्या बना था डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन से, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बना था। अभी ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज जो होगा ट्रांसफर करेगा वन हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को, एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को किसे, ग्लिसरल्डिहाइड फॉस्फेट से। जो आपका ग्लिसरल्डिहाइड फॉस्फेट बना था बेटा, उस ग्लिसरल्डिहाइड फॉस्फेट से क्या करेगा, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को क्या करेगा, ट्रांसफर कर देगा। किसको, निकोटिनामाइड एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड, किसको, एनएडी को। बात समझ में आई? एनएडी जो था निकोटिना, निकोटिनामाइड, निकोटिनामाइड एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड जो आपका है एनएडी है, उसको इसने क्या किया, H एक H प्लस दे दिया। बात समझ में आई, H प्लस दे दिया। अब H प्लस दे दिया तो अब ये क्या हो गया आपका, रिड्यूस्ड हो गया। क्या हो गया, रिड्यूस्ड हो गया। बात समझ में आई, क्योंकि इसको एक हाइड्रोजन ग्रुप मिल गया। बात समझ में आया? तो ग्लिसरल्डिहाइड जो है यहाँ से ग्लिसरल्डिहाइड ने, ग्लिसरल्डिहाइड से ग्लिसरल्डिहाइड फॉस्फेट जो आपका सबस्ट्रेट बना था, उस सबस्ट्रेट से डिहाइड्रोजिनेज ने क्या किया, क्योंकि चलो इसको मैं अच्छे से समझाती हूँ, एक मिनट, अभी समझ में नहीं आया ना, अभी समझ में नहीं आया ना, रुको अभी दोबारा से समझा रही हूँ। यहाँ पर बनेगा एनएडीएच, क्या बनेगा, एनएडीएच। कैसे बनेगा भाई, जो हमारे पास ग्लिसरल्डिहाइड, ठीक है, ग्लिसरल्डिहाइड सिक्स फॉस्फेट था, ठीक है, ग्लिसरल्डिहाइड जो हमारे पास, सॉरी ग्लिसरल्डिहाइड सिक्स फॉस्फेट नहीं था, ग्लिसरल्डिहाइड फॉस्फेट जो हमारे पास था, ठीक है, ग्लिसरल्डिहाइड फॉस्फेट बेटा जो हमारे पास था, अब इसमें क्या हो गया, डिहाइड्रोजिनेज आया, डिहाइड्रोजिनेज आया, इसने क्या किया, यहाँ से H प्लस जो H प्लस था यहाँ पर, ठीक है, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल जो था, एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को इसने ट्रांसफर कर दिया और NAD को इसने क्या किया, रिड्यूस कर दिया, ठीक है, NAD को रिड्यूस कर दिया, NADH बना दिया। तो यहाँ पर एक NADH बन गया, यहाँ पर एक NADH बन गया, और ये NADH क्या करता है, तीन एटीपी को बनाता है। कितने एटीपी को बनाता है, तीन एटीपी को बनाता है। बन गए तीन एटीपी, बन गए, ठीक है। एनएडी सो जो है वो एनएडीएच में कन्वर्ट हो गया और क्या बन गया, रिड्यूस हो गए, तीन एटीपी हमारे यहाँ से बन जाएंगे। मैंने क्या बोला था, ये आपका भी क्या है, गुलाब जामुन नहीं बना है, ये अभी आपका बस आटा रखा है, अभी आपकी रोटी नहीं बनी, ये बस आटा है। रोटी क्या बनेगी, जब आपका एटीपी में कन्वर्ट होगा। बात समझ में आई, ठीक है। चलो डिहाइड्रोजिनेज आया, डिहाइड्रोजिनेज ने क्या किया, यहाँ से हाइड्रोजन ग्रुप एनएडी को दे दिया, ठीक है, एनएडीएच प्लस बन गया। अब देखो glyceraldehyde three phosphate dehydrogenase add the phosphate group to oxidize glyceraldehyde phosphate to form one three bis phosphate phosphoglycerate. अब दूसरा इसने क्या किया, एनएडीएच तो यहाँ से बना दिया, लेकिन इसमें क्या किया, फॉस्फेट ग्रुप को भी अटैच कर दिया, फॉस्फेट ग्रुप को भी अटैच कर दिया, क्योंकि H2O यहाँ पर एक ही हाइड्रोजन ग्रुप दिया है उसने, वो डिहाइड्रोजनेज वाटर को रिमूव करता है ना, तो एक H तो इसके पास बच गया, एक H दिया ना इसने NADH को, एक H बच गया, वो H जो इसका बच गया इसने क्या किया, इसने अब यहाँ से इसने क्या किया, फॉस्फेट ग्रुप को अटैच कर दिया। यहाँ से इसने क्या किया, ग्लिसर जो आपका ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज है, इसने क्या किया, फॉस्फेट फॉस्फेट को दिया और फॉस्फेट को इसने क्या किया, ग्लिसरल्डिहाइड फॉस्फेट को ही दे दिया। तो यहाँ पर अब क्या बना दिया इसने, वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेट बना दिया। क्या बना दिया बेटा, वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेट बना दिया, क्योंकि अब इसके पास क्या हो गया, आपके दो फॉस्फेट मॉलिक्यूल आ गए हैं, ठीक है, पहली पोजीशन पे भी और थर्ड पोजीशन पे भी, दो जगह अब आपके फॉस्फेट मॉलिक्यूल आ गए। अब देखो स्टेप सेवन में क्या होगा, phosphate is transfer to one three phosphoglycerate to ADP to form ATP with the help of phosphoglycerokinase. अब क्या होगा, अब अगेन काइनेज आ जाएगा। कौन आएगा, काइनेज आ जाएगा। अब देखो बेटा काइनेज यहाँ पर आएगा, फॉस्फोग्लिसरोकाइनेज। अब ये क्या करेगा, क्या था हमारे पास वन थ्री, जो हमारे पास क्या था, one three bis phosphoglycerate, one three bis phosphoglycerate जो हमारे पास था, ये आपका क्या होगा, अब ये आपका इस यहाँ से आपका फॉस्फेट ग्रुप जो होगा वो ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है, यहाँ से आपका फॉस्फेट ग्रुप जो होगा वो क्या होगा, ट्रांसफर हो जाएगा। और ट्रांसफर कैसे होगा, to ADP to form ATP. तो ये क्या करेगा, एडीपी आएगा यहाँ पर, ठीक है, ये फॉस्फेट ग्रुप दे देगा, इसका जो फॉस्फेट ग्रुप है काइनेज क्या करेगा, इसके एक फॉस्फेट ग्रुप को किसको दे देगा, यहाँ पे एडीपी आएगा उसको दे देगा, और ये एडीपी से क्या बनाएगा, एटीपी बना देगा, क्योंकि डाइफॉस्फेट था ना बेटा, डाइफॉस्फेट था, दो एडीपी थे इसके, दो फॉस्फेट ग्रुप थे इसके पास। इसने क्या किया, एक फॉस्फेट ग्रुप यहाँ से उठाया काइनेज ने और इसको दे दिया, तो इसने क्या बना दिया, एक एटीपी अटैच हो गया, तो यहाँ पर अगेन ए, एक एटीपी बन गया, तो एनएडीएच भी बन गया यहाँ पर और एटीपी भी बन गया। एनएडीएच इससे पहले प्रोसेस में बना है, यहाँ पर क्या बन गया, एक एटीपी बन गया। बात समझ में आई? Thus two molecule of phosphoglyceraldehyde and ATP are obtained at the end of reaction. तो इस रिएक्शन के एंड में हमें क्या मिला, यहाँ पर हमें दो मॉलिक्यूल मिलेंगे, किसके, फॉस्फेट फॉस्फोग्लिसरेट के, और एक क्या मिलेगा यहाँ पर हमें, एटीपी भी मिलेगा, ठीक है। ये तो हो गया सेवेंथ स्टेप। एट्थ स्टेप में क्या होगा बेटा, the phosphate of the phosphate of both phosphoglycer phosphoglycerate molecule is relocate to form third of second carbon to yield two molecule of phosphoglycerate by the enzyme of phosphoglyceromutase. तो अब यहाँ पर क्या होगा बेटा, एट्थ स्टेप में क्या होगा, इसको सिंपल वर्ड में समझो, सेकंड कार्बन थर्ड कार्बन याद करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे आपको सिंपल बस ये समझना है कि यहाँ पर क्या होगा, फॉस्फोग्लिसरोम्यूटेज एंजाइम आएगा। कौन सा? म्यूटेज एंजाइम आएगा। और ये क्या बनाएगा? ये बनाएगा फॉस्फो, ये क्या करेगा आपके चेंज कर देगा। The phosphate of both phosphoglycerate molecule is relocate to third to third to the second carbon. ये क्या करेगा? थर्ड से सेकंड कार्बन में कन्वर्ट कर देगा। किसको? दो मॉलिक्यूल्स को, ठीक है। ये क्या करेगा? सीधे आ, ये आपके कार्बन मॉलिक्यूल्स के बीच में ही क्या करेगा? फॉस्फेट ग्रुप को, फॉस्फेट ग्रुप जो है उसको रिलोकेट कर देगा, मतलब एक जगह से दूसरी जगह भेज देगा। जैसे आपका पहले क्या थर्ड पोजीशन पे है तो वहां से उसको सेकंड पोजीशन पे भेज देगा। जैसे आपका थर्ड पोजीशन पे फॉस्फेट ग्रुप लगा हुआ है ना, तो उसको जाकर के उसने सेकंड पोजीशन पे भेज दिया। बात समझ में आ गई? तो यहाँ से ग्लिसरोम्यूटेज, फॉस्फोग्लिसरोम्यूटेज क्या करेगा बेटा कि थर्ड पोजीशन से सेकंड पोजीशन से थर्ड से कार्बन को सेकंड पोजीशन में क्या करेगा? ट्रांसफर कर देगा। बात समझ में आ गई? चलो अब नेक्स्ट देख लो, स्टेप नाइन में क्या होता है। यहाँ पर इनोलेस एंजाइम यूज होगा और ये क्या करेगा? Remove water molecule from two phosphoglycerate to form phosphoenol enol pyruvate. अब यहाँ से पायरुवेट बनना शुरू हो गया। कैसे? अभी तो पहले हमारे पास फॉस्फोइनॉल पायरुवेट बनाएगा। क्या बनेगा? फॉस्फोइनॉल पायरुवेट बनेगा। क्या बनेगा बेटा? फॉस्फोइनॉल पायरुवेट बनेगा। बात समझ में आई? फॉस्फोइनॉल पायरुवेट बन गया। यहाँ पर क्या होगा? इनोलेज, इनोलेज यूज होगा, ठीक है, इनोलेज यूज होगा। ये वाटर को यहाँ से रिमूव करेगा, इनोलेज एंजाइम आएगा, वाटर को रिमूव करेगा, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट बनाएगा। फॉस्फोइनॉल पायरुवेट बन गया हमारा, ठीक है, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट बन गया। अब टेंथ स्टेप में क्या होगा बेटा? The phosphate from phosphoenol pyruvate ये हट जाएगा, ठीक है। यहाँ से फॉस्फो, अब देखो फॉस्फोइनॉल पायरुवेट था ना, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट था, अब यहाँ से क्या होगा आपका फॉस्फेट ग्रुप हट जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या होगा, यहाँ से एडीपी के पास चला जाएगा और एटीपी बन जाएगा। जो फॉस्फेट ग्रुप है, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट बोल रही हूँ ना मैं, यहाँ से फॉस्फेट ग्रुप आपका ट्रांसफर हो जाएगा, तो ये एडीपी को दे देगा और ये एडीपी क्या बनेगा, एटीपी बन के रिलीज आउट हो जाएगा। अगेन यहाँ पर एटीपी बन गया, बात समझ में आ गई। यहाँ पर एडीपी से एटीपी बन गया और यहाँ पर क्या बना बन जाएगा आपका बस पायरुवेट। क्या बन जाएगा आपका, बस पायरुवेट बन जाएगा, ठीक है। बात समझ में आ गई। By the action of pyruvate kinase, तो पायरुवेट काइनेज आएगा यहाँ पर, ठीक है, पायरुवेट काइनेज आएगा और वो फॉस्फोइनॉल पायरुवेट से, देखो थो, थोड़ा सा गंदा हो गया, मैं इसको इरेज करके दोबारा से आपको बता देती हूँ। देखो यहाँ पर क्या होगा बेटा, यहाँ पर पहले आएगा आपका फॉस्फोइनॉल, यहाँ पर आपका इनोलेज एंजाइम आएगा, ठीक है, यहाँ पर आएगा आपका इनोलेज एंजाइम, ठीक है। इनोलेज एंजाइम क्या करेगा, आप सबस्ट्रेट को कन्वर्ट करेगा किसमें, फॉस्फो, एक मिनट, फॉस्फोग्लिसरेट से, फॉस्फोग्लिसरेट बना था ना हमारा, टू फॉस्फोग्लिसरेट से उसको क्या करेगा, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट में कन्वर्ट करेगा। कि किस में करेगा, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट में कन्वर्ट करेगा। और अब यहाँ से क्या होगा, फॉस्फेट ग्रुप हट जाएगा। कौन हटाएगा इसको, पायरुवेट काइनेज आएगा यहाँ पर, ठीक है, पायरुवेट काइनेज आएगा। काइनेज ने फॉस्फेट ग्रुप को हटा दिया, फॉस्फेट ग्रुप हट गया, तो ये क्या करेगा, यहाँ पर एडीपी आ जाएगा फटाफट से। उसने क्या किया, ये फॉस्फेट ग्रुप ले लिया, एटीपी बना के रिलीज हो गया। बात समझ में आ गई। यहाँ पर एटीपी बन गया, एडीपी से डायरेक्टली एटीपी बन गया। थोड़ा सा एक मिनट, हम्म, हाँ एडीपी से क्या हो गया, फटाफट से एटीपी बन गया, एटीपी बन के रिलीज हो गया, और यहाँ पर क्या बन गया हमारे पास, पायरुवेट बन गया। बात समझ में आ गई, पायरुवेट बन गया। और पायरुवेट हमारे पास ये देखो यहाँ पर भी एक एटीपी बन गया, एटीपी बन गया यहाँ पर, ठीक है। अब देखो लास्ट हमारे पास प्रोडक्ट क्या बन गया, पायरुवेट बन गया, ठीक है। And are obtain as a end product, और ये हमारे पास क्या बन जाएंगे, एंड प्रोडक्ट बन जाएंगे। बात समझ में आ गई बेटा, ये हमारे पास क्या होंगे, एंड प्रोडक्ट बन जाएंगे। बात समझ में आ गई। तो यहाँ पर फॉस्फोइनॉल पायरुवेट से हमारा पायरुवेट बन जाएगा। बात समझ में आ गई। तो इस तरीके से बेटा हमारा glycolysis का प्रोसेस होता है कि आपका ग्लूकोज से डायरेक्ट क्या बनता है, पायरुवेट बनता है, ठीक है। दो मॉलिक्यूल बनते हैं पायरुवेट के, और लास्ट में आपका जो फॉस्फोइनॉल पायरुवेट है उससे आपका phosphate group attach, phosphate group हट जाता है और एटीपी के पास एडीपी के पास चला जाता है। एडीपी से आपका एटीपी बन जाता है और यहाँ से आपका पायरुवेट टू, दो पायरुवेट बन जाते हैं, दो पायरुवेट बन करके फिर उसके बाद ये आपका क्रेब्स साइकिल में एंटर करते हैं। और फिर क्रेब्स साइकिल की प्रोसेस तो आपको पता है, क्रेब्स साइकिल में एंटर करने से पहले ये क्या करता है, आपका एसिटाइल कोएंजाइम ए बनाता है लिंक्ड रिएक्शन में, और सी ओ टू का मॉलिक्यूल आपका रिलीज होता है। वो सारी प्रोसेस मैं करवा चुकी हूँ, तो उसके लिए आपको क्रेब्स साइकिल देखनी पड़ेगी। बात समझ में आ गई। तो ये आपका पूरा प्रोसेस था, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट फैक्ट हम देख लेते हैं glycolysis के थोड़ा। In this process, it is a process in which glucose molecule are broken down in two molecule of pyruvate. तो एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से दो पायरुविक एसिड बनते हैं, ठीक है, दो पायरुवेट बनेंगे। The process is takes place in cytoplasm of plant cell and animal cell. तो ये साइटोप्लाज्मा में होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इज दिस, इससे दो मॉलिक्यूल आपके पायरुवेट के बनते हैं, इसमें साइटोप्लाज्मा में होती है। सिक्स एंजाइम आर इन्वॉल्व। कितने एंजाइम टोटल इसमें इन्वॉल्व होते हैं बेटा? सिक्स एंजाइम। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, सिक्स एंजाइम इसमें इन्वॉल्व होते हैं। दूसरा एट the end two pyruvate बनते हैं, two ATP, two NADH molecule बनते हैं, ठीक है। तो टू एनएडीएच मॉलिक्यूल का क्या मतलब है, एक एनएडीएच इक्वल्स टू दो जगह एटीपी बनाना, दो जगह एटीपी बना, दो जगह एटीपी आपका यूज हुआ है, ठीक है। तो देखो वो तो इक्वल हो जाता है, दो, one NADH equals to three ATP, तो two NADH equals to six ATP. बात समझ में आई, प्लस टू एटीपी अलग हो गए, तो बात समझ में आ गई, एट एटीपी हो गए पूरे, एट एटीपी बन गए बेटा, एट एटीपी बन गए ना पूरे। तो यहाँ पर बात समझ में आई किस तरीके से एट एटीपी बने हैं। दो जगह आपका एनएडीएच बना, दो जगह आपका एनएडीएच बना है, दो जगह एटीपी बना है, दो एटीपी आपके यूज भी हुए हैं। बात समझ में आई, तो वो न्यूट्रलाइज हो गया, तो एट एटीपी यहाँ पर आपके टोटल बनते हैं। बात समझ में आ गई गाइस। तो स्टूडेंट्स ये आपका इट्स ऑल अबाउट glycolysis. एक बार इसको एज अ होल भी देख लो। ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बना, एटीपी आया था, एडीपी बन के रिलीज हुआ, हेक्सोकाइनेज है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट आपका आइसोमरेज आएगा। इसने इस, क्या किया, एल्डोज शुगर को कीटो शुगर में चेंज किया। एटी यहाँ पर अगेन आपका एटीपी आया था, एडीपी बन के रिलीज हुआ, दो एटीपी यहाँ पर यूज हो गए, ठीक है। फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज यहाँ पर एंजाइम यूज होगा, फिर इसके बाद सिक्स फॉस्फेट आ गया, एल्डो, एल्डोस यहाँ पर यूज हो गया और ट्रायो सिक्स फॉस्फेट। तो इसने क्या बनाया, ग्लिसरल्डिहाइड बना दिया, ठीक है, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट।
ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट हो गया, वन थ्री डाई ग्लिसरल्डिहाइड फॉस्फेट आ गया। इसके बाद ये आपका थ्री फॉस्फेट ग्लिसरेट में कन्वर्ट हो गया, टू फॉस्फेट ग्लिसरेट में कन्वर्ट हो जाएगा थ्री से, फिर ये आपका, अ, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट में कन्वर्ट हो जाएगा, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट से पायरुवेट में कन्वर्ट हो जाएगा, और पायरुवेट से आपका क्या होगा, फिर उसके बाद अलग-अलग प्रोडक्ट आपके बनते रहेंगे। तो यहाँ तक ये जो प्रोसेस है ये आपकी क्या होती है बेटा, ये आपके glycolysis की प्रोसेस होती है। आ गई बात समझ में, इतनी चीज क्लियर हो गई। तो guys it was all about glycolysis. और स्टूडेंट्स अगर आप लोग एग्रीकल्चर ग्रेजुएट ट्रेनीज की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप लाइव कोर्सेज खरीद सकते हो, टेस्ट सीरीज परचेज कर सकते हो। वाई डबल फोर सेवन कोड को यूज़ करके इसमें आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। एग्रीकल्चर महापैक में भी आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, ऑल्दो वो नाइन थाउजेंड का है तो आपको एट थाउजेंड तक में मिल जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो it was all about glycolysis. So I think कि आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा, आई होप। तो thank you for watching and good night.